अब हम बात करें इसमें कट ऑफ की। कट ऑफ की अगर बच्चों हम लोग बात करें तो इसमें सिविल डेढ़ लाख तक लमसम मिली है। Civil engineering branch lump sum डेढ़ लाख रैंक तक के बच्चों को यहाँ पे अलॉट हो गई है। That means आप अगर यहाँ पे काउंसलिंग्स करते हैं, फर्स्ट राउंड होता है, सेकंड राउंड होता है, देन आपका सीएलसी राउंड होता है। सीएलसी राउंड भी तीन चार बार होता ही रहता है। तो अगर आप उनमें भी ट्राई करते हैं, सीट मैट्रिक्स देखते हुए आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं, आपको इसमें कॉलेज अलॉट हो जाएगा और कम फीस का भी है। तो Hello students, welcome to our YouTube channel the Menta. Students, low fees engineering colleges के बारे में बहुत सारे बच्चे इतने दिन से पूछ रहे थे कि, कि हमें मैम ऐसे कॉलेज सजेस्ट कर दीजिए जिसमें कि कम फीस लगे और हमारा बीटेक भी हो जाए। अब जैसा कि आप जानते हैं कि काफ़ी सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स होते हैं जहाँ पे फॉर्म फीसेस भी, फॉर्म की भी फीस लगती है अलग से, उसमें एंट्रेंस एंट्रेंस भी होता है कहीं कहीं तो, और कहीं कहीं पे फीस थ्री लाख फोर लाख के अप्रॉक्स रहती है। बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं। अभी रिसेंट के वीडियो में आप देख सकते हो, मैंने आपको ऐसे ही सेपरेट काउंसलिंग के बारे में बताया जो जेईई मेन को रैंक को एक्सेप्ट करता है और उनकी सेपरेट काउंसलिंग्स होती हैं और वो प्रोसेस करने के लिए आपको फीस काफ़ी अच्छी हैवी अमाउंट में रखनी होती है, एडवांस जमा करा लेते, कहीं कुछ हो जाता है, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। बट आज हम लोग इस वीडियो में वही कॉलेजेस की बात करेंगे जहाँ पे कम फीस भी है और कट ऑफ भी इसका डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि काफ़ी समय से यही बच्चे पूछ रहे थे मैम आप कट ऑफ छोड़ देते हो, बताना कट ऑफ भी बता दीजिए, तो वो भी हम बता देंगे कि वो आपका जेईई मेन से लेता है कॉलेज या फिर टीएनईए की काउंसलिंग से लेता है या फिर डब्ल्यूबीजेई की काउंसलिंग से लेता है। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले नंबर वन में जो कॉलेज हमारा आता है वो है जेईसी जबलपुर, जिसकी fees twenty five thousand per year lump sum रहती है। और हम लोग ये एमपी का कॉलेज है, मैं बता दूं इसके बारे में, ये आपका एमपी स्टेट में कॉलेज लाई करता है जो कि एमपी डीटीई काउंसलिंग कंडक्ट करवाता है और आपको जेईसी जबलपुर जैसा कॉलेज अलॉट होता है जिसमें नंबर वन में यही आता है और इसकी फीस भी कम है। अब हम बात करें इसमें कट ऑफ की। कट ऑफ की अगर बच्चों हम लोग बात करें तो इसमें सिविल डेढ़ लाख तक लमसम मिली है। Civil engineering branch lump sum डेढ़ लाख रैंक तक के बच्चों को यहाँ पे अलॉट हो गई है। That means आप अगर यहाँ पे काउंसलिंग्स करते हैं, फर्स्ट राउंड होता है, सेकंड राउंड होता है, देन आपका सीएलसी राउंड होता है। सीएलसी राउंड भी तीन चार बार होता ही रहता है। तो अगर आप उनमें भी ट्राई करते हैं, सीट मैट्रिक्स देखते हुए आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं, आपको इसमें कॉलेज अलॉट हो जाएगा और कम फीस का भी है तो आपके बजट में हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखें जीजीयू बिलासपुर, ये हमारा जीएफटीआई का कॉलेज है, गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट है ये हमारा। ट्वेंटी एट थाउजेंड इसकी फीस रहती है, काफ़ी बार इसके बारे में जिक्र हो चुका है। और इसके कट ऑफ की बात करें तो आपका सीसैब में तो रैंक का कट ऑफ मिल, ज़्यादा रैंक तक तो मिल ही जाता है, साथ साथ अगर ये सेपरेट काउंसलिंग भी कंडक्ट कराता है तो यहाँ पे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जैसी ब्रांच आपको यहाँ पे मिल जाती है, जो कि closing rank lump sum CSC की बात करें तो नाइन्टी थाउजेंड, सीएससी की बात करें नाइन्टी थाउजेंड तक ये कॉलेज मिला है। और हम लोग आईपी की बात करें इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की, तो ये आपको यहाँ पे 3.5 लाख रैंक तक मिल गया है। आप देख सकते हो कितना अच्छा कट ऑफ, कितना ज़्यादा रैंक तक में आपको ये कॉलेजेस अलॉट हो रहे हैं। 3.5 लाख रैंक तक इंडस्ट्रियल और सीएससी 90,000 रैंक तक में आपको अलॉट होती दिख रही है। तो बहुत ही अच्छा हाई कट ऑफ है, इसको भी हम देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे जो इंस्टीट्यूट आता है उसको देखते हैं।
C I C cluster innovation centre है, ये Delhi में बना हुआ कॉलेज है और ये आपका सी यू ई टी की रैंक को कंसीडर करता है। सी यू ई टी की रैंक को कंसीडर करके आपको इसमें एडमिशन मिलता है। टेन थाउजेंड फीस है जस्ट इसकी। बहुत ही अच्छा कॉलेज है और इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं इस इंस्टीट्यूट के लिए और इसमें फीस भी कम है और ये ट्वेल्थ के बेसिस में भी लेता है। ट्वेल्थ बेसिस में भी आपको यहाँ पे एडमिशन अलॉट हो जाता है। निफ्ट रांची की बात करें, जिसका कि अब चेंज हो गया नेम, एडवांस इंस्टीट्यूट हो गया है ये, और ये आपका जी एफ टी आई कॉलेजेस है। आपको जोसा सीसैप की काउंसलिंग से मिलता है। फोर्टी फाइव थाउजेंड पर ईयर इसकी फीस रहती है, बहुत ही कम फीस है। अंडर फिफ्टी थाउजेंड के जितने भी कॉलेजेस सब आज हम लोग कवर कर लेंगे लो फीस के। और निफ्ट की बात करें हम लोग का थ्री पॉइंट फाइव लाख रैंक तक, ये आपको थ्री पॉइंट फाइव लाख रैंक तक में एंड क्लोजिंग रैंक तक में आपको आराम से ये कॉलेज मिला है, इसमें मैकेनिकल तक। और अगर ब्रांच ब्रांचेस की बात करेंगे तो हो सकता है इस बार कोशिश रहेगी कि इसमें भी चार से पाँच लाख रैंक तक यह कॉलेज बच्चों को हो सकता है अलॉट हो जाए। नेक्स्ट हम इंस्टीट्यूट की बात कर लेते हैं। निफ्ट रांची बहुत ही अच्छा रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट है, आप देख सकते हो, और फीस भी कम है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम देखें JK institute of applied physics Allahabad, इसकी फीस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहती है। ये आपका जोसा सी एस ए बी की काउंसलिंग से आपको अलॉट होता है ये कॉलेज। और इसमें कट ऑफ की बात करें तो ई सी वन लाख तक मिला है, ईसी ब्रांच आपकी वन लाख तक यहाँ पे अलॉटमेंट गई है। और सीएससी की बात करें अगर यहाँ पे सीएससी ब्रांच लमसम सेवेंटी थाउजेंड तक अलॉट हुई है यहाँ पे सीएससी ब्रांच लमसम सत्तर हज़ार रैंक तक आपको सीएससी ब्रांच यहाँ अलॉट हो जाएगी और वन लाख तक ईसी ब्रांच अलॉट हो जाएगी। काफ़ी अच्छा कॉलेज है ये, आप इसमें भी एडमिशन ले सकते हैं कम फीस का। जो बच्चे कम फीस के कॉलेजेस को ढूंढते रहते हैं इधर उधर गूगल में, तो आपको गूगल में बहुत सारी जानकारियाँ नहीं मिल पाती हैं। बस आपको मेंटा को सब्सक्राइब करना है, नहीं किया है तो, और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक करना है एंड इस वीडियो को फॉरवर्ड भी करना है उन सभी बच्चों को जो काउंसलिंग्स करने वाले हैं इस साल की। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो इंस्टीट्यूट है वो है यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, फोर्टी टू थाउजेंड इसकी फीस रहती है। और कट ऑफ की बात करें यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में जो आपका गया सी एस सी थर्टी थाउजेंड तक लमसम गई है, थर्टी थाउजेंड तक कंप्यूटर साइंस यहाँ पे अलॉट हो गई यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में C S A B round तक। आप देख सकते हो लास्ट ईयर का cut off and forty two thousand इसकी फीस है लमसम, आप ये भी चेक कर सकते हैं। पहले इसका कट ऑफ काफ़ी हाई जाता था, लमसम टेन थाउजेंड एट थाउजेंड के आसपास रहता था, बट अगर सीट वैकेंट रही तो आपको ज़्यादा रैंक तक में मिलेगा, अगर सीट वैकेंट नहीं है तो आपको नहीं मिल पाएगा यहाँ पे भी एडमिशन। तो आप देख सकते हो कट ऑफ कब तक जाते हैं, कहाँ तक जाते हैं। लास्ट प्रीवियस ईयर के कम से कम फोर टू फाइव ईयर के उठा के देख लीजिएगा, उसके अनुसार ही आप काउंसलिंग कीजिएगा, या फिर आप मेंटा को देखते रहिए, हम लोग एनालिसिस वीडियो आपको देते ही रहते हैं। इस यूनिवर्सिटी के बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट कॉलेज कौन सा आता है। नेक्स्ट हमारा है doctor S S Bhatnagar technical chemical institute of technology, इसकी फीस हमारी नाइनटीन थाउजेंड रहती है। और इसकी बात करें हम लोग doctor S S Bhatnagar six point five lakh rank तक, सिक्स पॉइंट फाइव लाख रैंक तक केमिकल अलॉट हुई है बच्चों को। केमिकल ब्रांच का ये कॉलेज है, ओनली इसमें केमिकल इंस्टीट्यूट है और कोई ब्रांच और कोई ब्रांच इसमें अवेलेबल नहीं है। और सिक्स साढ़े छः लाख लमसम लमसम तक ये कॉलेज अलॉट हो रहा है, तो बहुत ही बढ़िया बात है उन सभी बच्चों के लिए कि ज़्यादा रैंक तक में ये कॉलेज हमको मिल सकता है। और जो अदर स्टेट के बच्चे हैं वो यहाँ पे चंडीगढ़ की काउंसलिंग में अप्लाई कर सकते हैं और अपनी रैंक अगर इसके अंदर है तो यहाँ पे केमिकल ले सकते हैं। किसी और इंस्टीट्यूट में केमिकल लेने की बजाय डॉक्टर एस एस भटनागर में अगर आप ले लोगे केमिकल, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि Placements भी काफ़ी अच्छा है इसका और फीस भी आपका आपके बजट में ही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट इंस्टीट्यूट हम देख लेते हैं A M U। A M U eighteen thousand fees यहाँ की एक साल की है और ये अपना A M U triple E करके अपना यहाँ पे एंट्रेंस कराता है और आपको आपकी मेरिट डिक्लेयर आपकी मेरिट डिक्लेयर होती है, उस मेरिट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो आपको यहाँ पे आराम से ये कॉलेज AMU मिल सकता है उसकी मेरिट से। AMU की बात करें मेरिट से आपको ये मिल जाएगा। चांस चांस मेमो लिस्ट करके यहाँ पे एक लिस्ट डिक्लेयर करते हैं, चांस मेमो लिस्ट। ये आपको इस कर इसकी लिस्ट एक डिक्लेयर होती है, इस रैंक के अकॉर्डिंग अगर आपकी रैंक आ रही टॉप में लमसम ट्वेंटी ट्वेंटी या थर्टी या फोर्टी ऐसे कुछ करके रैंक आती है तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारा इंस्टीट्यूट आता है AMU के बाद आता है जामिया JMI Delhi, जिसकी फ़ीस रहती है sixteen thousand rupees only, sixteen thousand one hundred fifty, काफ़ी कम फीस का कॉलेज है। जेईई मेन की रैंक को कंसीडर करता है और आपको ये मिल भी जाता है। JMI की बात करें तो एटी थ्री थाउजेंड तक आपको सिविल मिली है यहाँ पे, एटी थ्री थाउजेंड तक, और भी ज़्यादा रैंक तक मिली, मैं बस एक्सपेक्टेड बता रही हूँ, और भी ज़्यादा रैंक तक JMI तो अलॉट हुआ है। CSE की बात करें तो बत्तीस हज़ार रैंक तक अलॉट हुआ है यहाँ पे CSE Jamia में। ठीक है, तो आप जेईई मेन से कंसिडर करें इस कॉलेज को और आप इसमें अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही फॉर्म आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगी। इसमें हमारा कॉलेज आता है JNTU Hyderabad. JNTU Hyderabad की फ़ीस ट्वेंटी वन थाउजेंड है, बहुत ही कम फीस का कॉलेज है और ये आपको कॉलेज काफ़ी अच्छा रहता है JNTU Hyderabad. अगर हम cut-off की बात करें तो इसमें मैकेनिक मेटलर्जी फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक गई है, फाइव ईयर सिविल आपकी फिफ्टी वन थाउजेंड तक गई है। फिफ्टी वन थाउजेंड तक फाइव ईयर की सिविल जो ब्रांच है आपकी यहाँ पे वो आपको यहाँ पे मिली है JNTU Hyderabad में। और आपकी बात करी मैंने अभी मैकेनिकल मेटलर्जी की फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक, फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक मैकेनिकल ब्रांच अलॉट हुआ है। देखते जाना बच्चों सारा एकदम बहुत। हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं JMI के बाद हमारा कॉलेज आता है JNTU Hyderabad. JNTU Hyderabad की बात करें तो ट्वेंटी वन थाउजेंड फीस में आपका ये इंस्टीट्यूट रहता है, काफ़ी कम फीस का कॉलेज है और इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। JNTU के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मेटलर्जी की बात करें तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक लमसम मेटलर्जी यहाँ पे अलॉट हो जाएगी, मेटलर्जी ब्रांच। और आपका फाइव ईयर सिविल जो है वो फिफ्टी वन थाउजेंड तक अलॉट हो जाएगा, फिफ्टी वन थाउजेंड रैंक तक आपको फाइव ईयर का अलॉट हो जाएगा कोर्स यहाँ पे सिविल। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपका रहता है यहाँ पे JNTU Hyderabad के लिए। JNTU Hyderabad की बात कर रहे थे तो कम फीस का कॉलेज है और CBIT भी एक कॉलेज यहाँ पे, उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं, उसकी भी बहुत ज़्यादा फीस नहीं है। तो इसका प्रोसेस जो रहता है अगर आप जानना चाहते हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कर दीजिएगा, सेपरेटली इस पर वीडियो आपको ज़रूर मिल जाएगा। तो नेक्स्ट हमारा जो कॉलेज आता है कम फी के कॉलेज में हम लोग बात कर रहे हैं तो JNTU और JMI के बाद हमारा आता है नेक्स्ट कॉलेज College of technology Pantnagar, college of technology Pantnagar में 55,000 पर ईयर की फीस रहती है। ये आपका उत्तराखंड की counseling, यूकेटीयू की counseling से आपको यहाँ पे एनरोलमेंट लेता है और ये अपनी सेल्फ counseling भी कराता है। अगर सीट लेफ्ट वैकेंट रहती है तो आपको ये सेल्फ अपनी स्पॉट राउंड से counseling भी कंडक्ट करवाता है और आपको ये कॉलेज अलॉट हो जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा रैंक तक में ये कॉलेज मिला हुआ है। अगर हम लोग इसकी बात करें तो 23,000 तक लमसम सीएससी यहाँ पे अलॉट हो जाएगी। बहुत बच्चे पूछते हैं हमको सीएससी लेना है, अपने स्टेट में लेना है, तो आप उत्तराखंड के स्टेट में लेना चाहें तो सीएससी अगर सीट लेफ्ट वैकेंट हुई तो स्पॉट में ये ज़्यादा रैंक तक भी मिल सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन 60,000 रैंक तक गया है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ब्रांच 60,000 रैंक तक आपको ये ब्रांच में मिल गया है। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट चौधरी देवीलाल इंस्टीट्यूट की, सिरसा में हरियाणा में कॉलेज है ये। 45,000 इसकी पर ईयर की फीस रहती है। मैंने इसमें ब्लॉग वीडियो भी बनाया है, काफ़ी इन्फॉर्मेशन देने की पूरी कोशिश की है ब्लॉग वीडियो के द्वारा, पूरा कैंपस दिखाया है, आप उसको देख सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप उस पर क्वेरी रेस कर सकते हैं, कोई भी आपको पूछना हो तो। ये आपके ट्वेल्थ के बेसिस से भी लेता है, मैं ये भी बता दूँ, ट्वेल्थ के बेसिस से भी आपको एनरोलमेंट लेता है और जेईई मेंस के बेसिस से भी ये आपको एनरोलमेंट लेता है। हरियाणा की counseling होती है जो एच एस टी ई एस, उसके माध्यम से आप इसमें अपीयर हो सकते हैं और इसमें एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। 45,000 और आपकी ट्यूशन फीस यहाँ पे रहती है। नेक्स्ट हमारा जो कॉलेज आता है चौधरी देवीलाल के बाद हमारा इंस्टीट्यूट आता है तेजपुर यूनिवर्सिटी। तेजपुर यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छा जीएफटीआई में कॉलेज है, 42,000 इसकी लमसम फीस रहती है, काफ़ी कम फीस का ये कॉलेज है। और 80,000 में ईसी और 2.5 लाख में लमसम फूड मिली है, 80,000 में ईसी और 2.5 लाख लमसम 2.5 लाख रैंक तक यहाँ पे फूड अलॉट हो गई है बच्चों को तेजपुर यूनिवर्सिटी में। तो काफ़ी अच्छा ये कैंपस है तेजपुर यूनिवर्सिटी। एंड सेपरेट भी फॉर्म्स ये लोग निकालते हैं, उसका भी अपडेट अगर आपको चाहिए रहेगा तो वो हम आपको चैनल पे ज़रूर देंगे। आपको बस कमेंट करते रहना है, ठीक है, कमेंट करते रहो। वीडियो में जितने भी काउंसलिंग्स के कॉलेजेस की बात चल रही है आप उसके बेसिस में कॉमेंट करते रहिए, तो आपको हम और सेपरेट वीडियो उसके रिगार्डिंग ज़रूर देंगे। नेक्स्ट हम बात करें पीएसजी कोयम्बटूर की, 20,000 तक टेक्सटाइल यहाँ पे मिली है, 20,000 रैंक तक टेक्सटाइल यहाँ पे मिल गई है। और ये आपको टीएनईए की counseling से मिलता है, टीएनईए की counseling से मिलता है। ये अपनी एक सेपरेट मेरिट निकालते हैं और उस मेरिट के आधार पर आपको ये कॉलेज अलॉट हो जाता है पीएसजी कोयम्बटूर। और ये काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट भी है, 22,000 यहाँ की फीस है ओनली। नेक्स्ट हम कॉलेज की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा कॉलेज आता है यहाँ पे तेजपुर और पीएसजी कोयम्बटूर के बाद हमारा कॉलेज यहाँ पे KGEC, that means Kalyani government engineering college, जिसकी फीस सिर्फ दस हज़ार रुपये है एक साल की। आपको यहाँ पे काफ़ी कम फीस का कॉलेज अलॉट होता है और आपको डब्ल्यू बी जे ई से ये मिलता है। डब्ल्यू बी जे ई अपनी जेईई मेंस के थ्रू भी कंडक्ट कराता है counseling, उसमें भी कुछ परसेंट सीटें यहाँ पे अवेलेबल रहती हैं के जी ई सी में। और इसका कैसे करना है उसके लिए आपको हम जल्द ही एक वीडियो दे देंगे डब्ल्यू बी जे ई के बेसिस में, तो वो आप देखिएगा ज़रूर। नेक्स्ट हम देखें Jadavpur university, number one institute, only three thousand fees यहाँ की रहती है, काफ़ी कम फीस का कॉलेज है और बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है। और जितने भी ब्रांचेज होती हैं प्रिंटिंग और से लेकर काफ़ी सारी यहाँ पे इंस्टीट्यूट में ब्रांचेज हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल बात करें अगर हम लोग यहाँ पे ब्रांचेस की, तो आपकी six sixty one, six sixty one की क्लोजिंग रैंक एंड 900 की क्लोजिंग रैंक पे आपको प्रिंटिंग एंड पावर इंजीनियरिंग जैसी ब्रांचेज यहाँ पे अलॉट हो जाती हैं। और हम बात करें आपकी फूड टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी तो 1800 होम स्टेट पे 1800 तक, ये अदर स्टेट की बात कर रहे थे, होम स्टेट में 1800 तक आपको अलॉट यहाँ पे जूट एंड फाइबर जैसी ब्रांचेस यहाँ पे जादवपुर यूनिवर्सिटी में अलॉट हो जाती हैं और ये कम फीस का कॉलेज भी है। तो आपको बात समझ में आ गई होगी कि कम फीस में कॉलेज के लिए रैंक भी हमको काफ़ी अच्छी चाहिए होती है। कुछ कुछ कॉलेज में ज़्यादा रैंक तक भी मिल रहा है, पर कुछ कुछ कॉलेज में हमें बहुत ही कम रैंक तक में वहाँ पर एडमिशन मिल सकती है। नेक्स्ट हमारा जो कॉलेज आता है जादवपुर यूनिवर्सिटी के बाद डब्ल्यू बी जे के काउंसलिंग से भी लेता है, ये जेई मेन से भी लेता है, बता दिया मैंने आपको। यूनिवर्सिटी ऑफ कोलकाता, ये भी आपको टेन थाउजेंड फीस लमसम सिर्फ रहती है एक साल की, और आपको ये डब्ल्यू बी जे की रैंक से मिलता है लमसम थर्टी टू थाउजेंड आपकी केमिकल ब्रांच के लिए रैंक होनी चाहिए थर्टी टू थाउजेंड, एंड आपकी jute and fibre engineering twenty one thousand तक यहाँ अलॉट हुई है, ट्वेंटी वन थाउजेंड तक jute and fibre engineering branch allot हुई है, ठीक है, आप देख सकते हो ये। सो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है, कहीं नहीं मिलेगा जो कि हम आपको बता रहे हैं, ये आपको हर जगह अवेलेबल गूगल में नहीं मिल पाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कट ऑफ्स है। आसाम यूनिवर्सिटी जी एफ टी आई का कॉलेज है, फोर्टी एट थाउजेंड रैंक इसकी रहती है और बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है आसाम यूनिवर्सिटी। इसकी बात करें हम लोग तो ई सी लमसम one point seven lakh rank तक मिली है, वन पॉइंट सेवन लाख रैंक तक ई सी एंड सी एस सी आपको मिली है लमसम एटी टू थाउजेंड तक। सी एस सी आपको यहाँ पे एटी टू थाउजेंड रैंक तक मिल रही है बच्चों, आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा से ज़्यादा रैंक तक में कॉलेज अलॉट हो रहा है जी एफ टी आई में। और सीसैब के राउंड तक तो करना ही करना है, और अगर सेपरेट सेल्फ काउंसलिंग कंडक्ट करा रहा है तो भी आपको यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो अगर आपको इसमें इंस्टीट्यूट्स में जाना है तो। नेक्स्ट हमारा जो कॉलेज आता है लो फीस में, लो फीस में ये सभी बी I T Sindri, इसकी सिक्सटीन थाउजेंड लमसम फीस रहती है और ये काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट है। इसके कट ऑफ की हम लोग बात करें बी I T Sindri की तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग वन पॉइंट नाइन लाख तक मिली है, जेई मेंस की रैंक प्रोडक्शन इंजीनियरिंग 1.9 लाख रैंक तक ये अलॉट हुआ है। और सीएससी की भी बात कर लेते हैं, सीएससी लमसम यहाँ पे अलॉट हुआ है फिफ्टी थाउजेंड तक, लमसम फिफ्टी थाउजेंड तक ये अलॉट हुआ है। ये काउंसलिंग सीएससी ब्रांच अलॉट हो जाती है आपकी। झारखंड में ये कॉलेज बना हुआ है, काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट है बीआईटी सिंदरी, कम फीस का कॉलेज भी है और इतनी रैंक पे आपको मिल भी जाता है। तो आपको काउंसलिंग कैसे करनी है वो हम आपको बता देते हैं। काफ़ी बच्चे पूछते रहते हैं झारखंड के कि मैम हमको बीआईटी सिंदरी में एडमिशन लेना है, तो एडमिशन लेने के लिए रैंक कट ऑफ पता होना बहुत ज़रूरी है कि आपको कितनी रैंक तक में मिल रहा है। नेक्स्ट हम देखें सीईसी गिरिडीह, इसकी थर्टी थ्री थाउजेंड लमसम फीस रहती है और ये आपका जो मैन्युफैक्चरिंग ब्रांच है फाइव थाउजेंड तक यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग ब्रांच मिल जाती है। ये टीएनईए की काउंसलिंग से लेता है, ये भी बता दूं, टीएनईए की जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें आपकी ये फाइव थाउजेंड रैंक आएगी, तो आपको यहाँ पे ये ब्रांच कॉलेज अलॉट हो जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग फाइव थाउजेंड तक लमसम में मिल जाएगी। तो ये आपका कॉलेज का सारा डिटेल्स रहा बच्चों। आपको लो फीस के जितने भी कॉलेजेस होते हैं ऑल ओवर इंडिया के वो सारे मैंने यहाँ डिस्कस कर लिए हैं। फिफ्टी थाउजेंड से विद इन जितने भी रैंक के कॉलेजेस हैं वो आपको मिलने के कितनी चांसेस रहते हैं, उसके लिए कट ऑफ एंड एनालिसिस पूरा डिटेल, कंप्यूटर साइंस आपको कहाँ तक मिलेगी या फिर लोअर ब्रांच वहाँ पे रेयर जो ब्रांच है वो आपको कहाँ तक मिलेगी, ये मैंने आपको कंप्लीटली यहाँ पे डिस्क्राइब कर दिया है। एक कॉलेज और बचता है हमारा एमआईटी मद्रास। एमआईटी मद्रास की हम लोग बात कर लेते हैं।
एमआईटी मद्रास की बात कर लेते हैं, लमसम थर्टी वन थाउजेंड फीस इसकी रहती है एक साल की, इसकी भी बहुत ही कम फीस है। चेन्नई में ये कॉलेज है अपना, और ये भी आपकी जो काउंसलिंग्स होती हैं ये आपकी आईटी ब्रांच 877 रैंक तक मिली है इसमें, आईटी ब्रांच 877 रैंक तक। और एरोनॉटिकल की बात करें तो 3000, एरोनॉटिकल की बात करेंगे तो 3000 रैंक तक ये अलॉट हुआ है ब्रांच। और ये टीएनईए की काउंसलिंग से लेता है, ये भी ये भी आपकी टीएनईए की काउंसलिंग के अंडर आता है और आपको अलॉटमेंट होता है। रबर एंड प्लास्टिक इंजीनियरिंग की बात, बात करें तो यहाँ पे रबर एंड प्लास्टिक इंजीनियरिंग आपको पचास हज़ार रैंक तक में लमसम मिल जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छा कॉलेज है, ये भी कम फीस में आपको मिल भी रहा है और आपको काउंसलिंग्स करनी बस आनी चाहिए। ये सारी काउंसलिंग्स के लिए आपको The Menta को सब्सक्राइब करके रखना है, क्योंकि कोई भी आपको इतनी डिटेल में काउंसलिंग्स की रिलेटेड वीडियोज़ नहीं दे पाएगा। सो स्टूडेंट्स, ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट करना। किसी आपको टॉपिक में वीडियो चाहिए इससे रिलेटेड काउंसलिंग्स में तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं। लो फीस के कॉलेजेस में जितने भी हो सकते थे कवर इस वीडियो में मैंने कवर कर दिए, और भी कॉलेजेस हैं तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और भी कॉलेजेस के बारे में ज़रूर बताऊंगी। Students, thank you very much for watching this video. Like, subscribe and share this video. Thank you.